Hello friends, welcome to learning upfront investing. दोस्तों, जैसा कि आप देखते हैं, पिछले कुछ ट्रेडिंग सेशन से मार्केट नए नए ऑल टाइम हाई को टच कर रहा है। हर रोज रिकॉर्ड हाई बनते जा रहे हैं। और अगर आज ही की दिन की बात करें तो दोस्तों, आज के दिन निफ्टी ने उन्नीस हजार नौ सौ इक्यानवे रुपए या कह लीजिए उन्नीस हजार नौ सौ इक्यानवे पॉइंट्स का ऑल टाइम हाई बनाया है, एक रिकॉर्ड बनाया है। तो दोस्तों, जब मार्केट ऑल टाइम हाई पे चलता है तो इस दौरान बहुत सारे ऐसे स्टॉक्स होते हैं जो ऑल टाइम हाई पे ट्रेड कर रहे होते हैं। लेकिन दोस्तों, मार्केट सेंटिमेंट्स की वजह से कुछ स्टॉक्स हमको ऐसे भी देखने को मिल जाएंगे जो कि अपने सपोर्ट लेवल के आसपास ट्रेड कर रहे हो और एक वैल्यू इन्वेस्टर के लिए वो एक अच्छी अपॉर्चुनिटी कहीं ना कहीं प्रोवाइड कर रहे होते हैं। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम कुछ ऐसे ही स्टॉक्स पे चर्चा करेंगे जो अभी अपने ऑल टाइम हाई से अच्छे खासे डिस्काउंट पे हैं, अपने इंपॉर्टेंट सपोर्ट पे हैं और साथ ही साथ ये सारे स्टॉक्स फंडामेंटली स्ट्रांग हैं, बिजनेस मॉडल काफी प्रॉमिसिंग है और मैनेजमेंट भी बहुत अच्छा है। तो फ्रेंड्स, बने रहे वीडियो में एंड तक। और दोस्तों, ये कोई बाइंग या सेलिंग कॉल नहीं है, ये वीडियो हम सिर्फ एजुकेशनल पर्पज के लिए बना रहे हैं। अगर आप किसी स्टॉक को खरीदना या बेचना चाहते हैं तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह जरूर लें। तो फ्रेंड्स, आज की हमारी फर्स्ट कंपनी है पोशाक लिमिटेड। दोस्तों, अगर बिजनेस मॉडल की बात की जाए तो एक मोनोपोली बिजनेस है और अगर बिजनेस की, की नेचर की बात की जाए तो दोस्तों, ये फॉस्जीन गैस बनाने में वन एंड ओनली कंपनी है जो कमर्शियल लेवल पे फॉस्जीन गैस की मैन्युफैक्चरिंग करती है। दोस्तों, फॉस्जीन गैस एक बहुत ही हार्मफुल गैस होती है जिसके इनहेल करने से डेथ तक हो जाती है। और दोस्तों, पोशाक का हमने डिटेल एनालिसिस अपने चैनल पे किया हुआ है, आप हमारे चैनल पे विजिट करके पोशाक लिमिटेड का डिटेल्ड बिजनेस एनालिसिस देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, क्योंकि ये बहुत जहरीली गैस होती है तो इसको मैन्युफैक्चरिंग करने के लिए गवर्नमेंट हर किसी को लाइसेंस नहीं दे सकती। तो दोस्तों, ये एक मोनोपोली है और ये इस बहुत बड़ा एडवांटेज है। और फ्रेंड्स, स्टॉक अभी अपने सपोर्ट पे ट्रेड कर रहा है। आप देख सकते हैं यहाँ पे इसी लेवल पे, लगभग इसी लेवल पे इस स्टॉक ने पहले भी सपोर्ट लिया था और अभी भी उसी लेवल पे सपोर्ट, उसी सपोर्ट लेवल पे स्टॉक ट्रेड कर रहा है। दोस्तों, अगर ऑल टाइम हाई की बात की जाए तो 12,400 का इसका ऑल टाइम हाई है और कहीं ना कहीं ये अभी ऑलमोस्ट 50% के डिस्काउंट पे अवेलेबल है। और फ्रेंड्स, ये एक मल्टी बैगर स्टॉक है। अगर पास्ट परफॉर्मेंस की बात की जाए तो पिछले 10 सालों से 56% के सीएजीआर से कंपनी ने रिटर्न बना के दिए हैं। और अगर हम पिछले 5 साल की बात की जाए तो 35% के सीएजीआर से कंपनी ने रिटर्न्स बना के दिए।
और दोस्तों, अगर रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड की बात की जाए तो 20 परसेंट है, रिटर्न ऑन इक्विटी ऑलमोस्ट 16 परसेंट के आसपास देखने को मिलता है। तो अगर आप एक स्ट्रॉन्ग मोनोपोली कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहते हैं जो chemical सेक्टर से बिलोंग करती हो और अभी अपने सपोर्ट पे हो, ऊपर से अच्छे खासे डिस्काउंट पे हो, तो आप पोशाक लिमिटेड के साथ जा सकते हैं। So let's move on to our next stock now और हमारा आज का नेक्स्ट स्टॉक है बालाजी अमाइंस लिमिटेड। दोस्तों, अगर बालाजी अमाइंस की बात की जाए तो ऑल टाइम हाई इसने 5223 रुपीस पे क्लॉक किया था और आज की डेट में अगर आज की बात करें तो स्टॉक ने 2214 पे क्लोजिंग दी है। तो कहीं ना कहीं ये भी 50 परसेंट के डिस्काउंट से ज्यादा का डिस्काउंट यहाँ पे अवेलेबल है। और अगर इसके बिजनेस मॉडल की बात की तो ये अमाइंस मैन्युफैक्चर करती है। फ्रेंड्स, अगर इसके मार्केट कैपिटल की बात की जाए तो 2000 करोड़ के आसपास का मार्केट कैपिटल है। क्लियरली एक स्मॉल कैप बिजनेस है। अगर रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड की बात की जाए ऑलमोस्ट 40 परसेंट का रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड देखने को मिलता है। और दोस्तों, इस शेयर ने भी, इस स्टॉक ने आप देख सकते हैं इसका चार्ट यहाँ से लेके यहाँ तक बहुत अच्छे मल्टी बैगर रिटर्न्स बना के दिए हैं। दोस्तों देख सकते हो यहाँ पे 200 के आसपास ये स्टॉक था और जब ये चलने लगा सीधा 5000 से पार जा 5000 को क्रॉस करके इसने 5223 पे ऑल टाइम हाई बनाया है। तो क्लियरली बहुत अच्छे रिटर्न्स इसने बना के दिए हैं। और अगर आपको बेटर आइडिया चाहिए परसेंटेज फॉर्मेट में अगर मैं बात करूँ तो इसने इसने पिछले 10 सालों में 52 परसेंट के सीएजीआर से रिटर्न बना के दिए हैं। तीन साल की बात करूँ तो 56 परसेंट के सीएजीआर से इसने रिटर्न्स बना के दिए हैं। और दोस्तों अभी ये जैसा कि आप देख सकते हैं ऑलमोस्ट 50 परसेंट तो करेक्ट हो चुका है, उसके बावजूद इतने अच्छे रिटर्न्स इसके पास्ट में अवेलेबल है। तो फ्रेंड, जब ये कंपनी चलती है ये मल्टी बैगर रिटर्न्स बना के देती हैं, लेकिन जब ये करेक्शन दिखाती है तो वहाँ पे ये अपने इन्वेस्टर्स का पेशेंस अच्छी तरह से टेस्ट करती है। लेकिन दोस्तों जीत उसी की होती है जो एक अच्छे स्टॉक को लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करता है। तो दोस्तों बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट स्टॉक की ओर और, और हमारा आज का नेक्स्ट स्टॉक है फेयर कैम ऑर्गेनिक्स लिमिटेड। दोस्तों इसकी अगर मार्केट कैपिटल की बात करें तो 1566 करोड़ का मार्केट कैपिटल है। अगर हम ऑल टाइम हाई चेक करें तो 2448 का इसने ऑल टाइम हाई क्लॉक किया है and currently it is trading at 1206 rupees. तो दोस्तों इसने भी काफी मल्टी बैगर रिटर्न देने के बाद बहुत अच्छी करेक्शन पे ये अवेलेबल है। तो अगर किसी को डिस्काउंटेड प्राइस पे स्मॉल कैप chemical कंपनी खरीदनी है तो इसके साथ जा सकता है। अगर मार्केट कैपिटल की बात की जाए तो 1566 करोड़ का मार्केट कैपिटल है और यहाँ पे भी हमको 50 परसेंट से भी ज्यादा का डिस्काउंट देखने को मिल रहा है। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड की बात की जाए तो 21.5 परसेंट का रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड है। रिटर्न ऑन इक्विटी की बात करें तो 17.7 परसेंट का रिटर्न ऑन इक्विटी। दोस्तों अगर सेल्स ग्रोथ की बात की, पिछले तीन सालों में 28 परसेंट के कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ इसने क्लॉक किए हैं। और सेल्स से बात अगर हम बिजनेस की करें तो यहाँ पे ये ओलियो chemical मैन्युफैक्चरिंग करती है। दोस्तों ओलियो chemical ये एक यूनिक प्रोसेस से मैन्युफैक्चर करती है। ये जो प्लांट बेस्ड ऑयल एक्सट्रैक्ट बचते हैं उससे ये दो प्रोडक्ट्स बनाती है, linoleic acid and dimer acid. Friends, for your kind information, इस स्टॉक का हमने डिटेल एनालिसिस ऑलरेडी अपने चैनल पे किया हुआ है, आप वहां पे जाके इसका डिटेल एनालिसिस देख सकते हैं। तो दोस्तों ये जो लिनोलिक एसिड और डायमर एसिड है ये इसके एक मोनोपोली प्रोडक्ट्स हैं, यूनिक प्रोडक्ट्स हैं और इन्हीं प्रोडक्ट्स की फॉर्मुलेशन से ये आगे ओलियो केमिकल्स मैन्युफैक्चर करती है। तो बिजनेस मॉडल स्टॉक का काफी अच्छा है और अगर इसके सपोर्ट लेवल्स की बात की जाए तो 1200 के आसपास इसने मल्टीपल टाइम सपोर्ट लिया है। और दोस्तों ये स्टॉक जब यहाँ पे 900 के आसपास ट्रेड कर रहा था तो वहां पे भी हमने इसको कवर किया था, लेकिन दोस्तों अभी भी इसमें अच्छा खासा डिस्काउंट अवेलेबल है। अगर आप अभी भी एक अच्छे बिजनेस मॉडल की small cap high growth chemical company की तलाश में हैं तो यहाँ पे आपको एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है long term investment के लिए। So friends, let's move on to our next stock, लेकिन उससे पहले दोस्तों अगर आप अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबा के ऑल पे जरूर क्लिक करें। So friends, our next stock is Laxmi Organics Limited. दोस्तों जब ये स्टॉक लिस्ट हुआ इसके भी चारों तरफ चर्चे थे और चर्चों का कारण आप देख सकते हैं, इसका जस्ट ग्राफ देख लीजिए। यहाँ अप्रैल से लेके अगस्त में, अगस्त नहीं तो सितंबर तक लगा सकते हो, इस स्टॉक ने एक तरफा तेजी दी है और एक तरफा ऐसी ये 200 के आसपास लिस्ट हुआ था, वहां से चल के सीधा 628 पे इसने ऑल टाइम हाई बनाया है। और फ्रेंड्स जब ये स्टॉक इस इतनी धुआंधार मतलब सर्किट टू सर्किट चल रहा था तब इतनी क्वेरीज आती थी इस पे, इतनी क्वेरीज आती थी, लोग पूछते थे कि हम इसमें कहाँ एंट्री करें। तो फ्रेंड्स उस टाइम तो खैर हमने जिसने भी पूछा हमने मना ही किया, लेकिन अगर आपको बिजनेस मॉडल प्रॉमिसिंग लगता है तो अभी मौका है। स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई से 50% से भी ज्यादा के डिस्काउंट में अवेलेबल है। दोस्तों मार्केट में यही चलता है, जब कोई स्टॉक भागता है, रेस लगाता है, तब वो स्टॉक सबको अच्छा लगता है, लेकिन जब वो स्टॉक गिरावट के दौर से गुजर रहा होता है, गिरावट उसमें चलती है, ऊपर से अच्छी फोर्टी परसेंट, फिफ्टी परसेंट करेक्शन आती है, यानी कि कह सकते हैं जब वो स्टॉक investment का मौका देता है तब वो स्टॉक शायद किसी को भी अच्छे नहीं लगते हैं। बट दोस्तों अगर कंपनी प्रॉफिटेबल है, सेल्स ग्रोथ और प्रॉफिट ग्रोथ कंसिस्टेंटली बढ़ रहे हैं, तो करेक्शन में लेने का जो लॉन्ग टर्म बेनिफिट मिलता है फ्रेंड्स उसका कोई मैच नहीं है। फ्रेंड्स अगर इसके बिजनेस मॉडल की बात की जाए तो स्पेशलिटी केमिकल्स में डील करता है और इसका जो मोनोपोली प्रोडक्ट है वो डीडीपी है, that is diketene derivative products. Other than this ये इथाइल एसीटेट और एसिटिक एसिड भी मैन्युफैक्चर करती है। दोस्तों अगर हम डीडीपी की बात करें, डाइकेटीन डेरिवेटिव प्रोडक्ट्स की अगर हम बात करें तो ये एक स्पेशलिटी केमिकल्स का ग्रुप जिसमें ये बहुत सारे प्रोडक्ट्स की डाउनस्ट्रीम डेरिवेटिव करती है। तो अगर मार्केट कैपिटल की बात की जाए तो 6780 करोड़ के आसपास का market capital. All time high check करें तो 628 रुपीस का इसका ऑल टाइम हाई है और अभी ये स्टॉक 255 रुपीस के आसपास ट्रेड कर रहा है। फ्रेंड्स एक बहुत ही सॉलिड सपोर्ट पे है और अगर इसके आने वाले क्वार्टर के रिजल्ट्स अच्छे रहते हैं तो यहाँ पे निश्चित ही एक फ्रेश तेजी के लिए स्टॉक गियर अप जरूर होगा। तो वंस अगेन फ्रेंड, ये कोई बाइंग या सेलिंग कॉल नहीं है। अगर आप फिर भी किसी स्टॉक को खरीदना या बेचना चाहते हैं तो आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह जरूर लें और अपना खुद का एनालिसिस भी जरूर करें। दोस्तों इससे पहले के दो वीडियोस आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं, उनमें भी हमने काफी अच्छा कॉन्टैक्ट कंटेंट कवर किया है। उन वीडियोस को भी आप एंड तक जरूर देखें और फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी और वीडियो में। तब तक के लिए good bye, take care and thank you for watching this video.